जय हिंद। इस वीडियो में लोग इंडियन रेलवे का एक मोनोपोली स्टॉक आईआरएफसी के बारे में बात करेंगे। बहुत से ऐसे लोग हैं जो इस कंपनी में पहले से इन्वेस्टमेंट किए हुए हैं और बहुत से ऐसे नए लोग हैं जो इस कंपनी में फ्रेश एंट्री लेना चाहते हैं, लेकिन सबके मन में एक ही सवाल चल रहा है कि आखिर इस कंपनी का शेयर प्राइस बढ़ क्यों नहीं रहा है, काफ़ी दिनों से एक ही जगह पर क्यों अटका हुआ है। तो इस वीडियो में बेसिकली इसी मुद्दे के ऊपर तफसील से बात करेंगे। आपको बताऊँगा कि दिक्कत कहाँ है, आखिर किस कमी के चलते स्टॉक का प्राइस ऊपर नहीं जा रहा है और ऊपर जाने के चांसेस कब से हैं। यह जो आईआरएफसी कंपनी हम लोग जानते हैं कि इसका पूरा नाम होता है Indian railway and finance corporation. बहुत से लोग समझते हैं कि Indian railway and food corporation, जबकि ये गलत है। पूरा नाम है Indian railway and finance corporation और यह एक एनबीएफसी कंपनी है जो उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में इस्टेब्लिश हुई थी। लेकिन दूसरे बैंक और एनबीएफसी कंपनियों की तरह यह नहीं है, क्योंकि यह एक ऐसा नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी है जिसका एक ही कस्टमर इंडियन रेलवे, सिर्फ यह भारतीय रेलवे के लिए ही काम करती है, ऐसा कहना गलत नहीं होगा। देखिए, आईआरएफसी असेट्स खरीदता है रेलवे के लिए। कौन कौन असेट्स? जिसमें क्रेन, लोकोमोटिव, वैगन्स, मतलब रेलवे के लिए हैवी इक्विपमेंट से खरीदता है और रेलवे को लीज पर देता है। बेसिकली पंद्रह से तीस साल का इनका लीज होता है और इसमें आईआरएफसी अपना मार्जिन रखकर अच्छा खासा प्रॉफिट अर्न कर लेता है। एक इस तरह से पैसा कमाता है। और दूसरा होता है डायरेक्ट फाइनेंस करता है, मतलब रेलवे को अगर रुपयों की जरूरत होती है तो रेलवे आईआरएफसी के पास जाता है, कहता है हमको ब्याज पर रुपया दीजिए, जब हमको हो जाएगा तो आपको लौटा देंगे। तो ब्याज पर रुपया देता है, उससे भी इसकी कमाई हो जाती है। और यह एक ऐसा एनबीएफसी कंपनी है, जैसा मैंने शुरू में कहा कि इसके ऊपर बिल्कुल एनपीए नहीं है। आजकल आप जितने भी बैंक देखेंगे या एनबीएफसी कंपनी देखेंगे, सबका एनपीए धीरे धीरे बढ़ते जा रहा है, लेकिन इसका एनपीए बिल्कुल नहीं बढ़ रहा है, क्योंकि ये हालांकि अच्छी बात है एनपीए नहीं बढ़ रहा है तो, लेकिन इसके पीछे कारण ये है कि इसका एक ही कस्टमर है रेलवे, और रेलवे तो देर से भी रुपया लौटा ही देगा। एनपीए कब बढ़ता है? जब इसका लोन का या ब्याज का पैसा वापस नहीं मिले, लेकिन इसका तो पैसा मिल जा रहा है तो एनपीए बिल्कुल नहीं बढ़ रहा है, तो ये एक अच्छी खबर है। अब समझिए, ये जो कंपनी है आईआरएफसी, इसका मार्केट कैप है उनतीस हज़ार सतहत्तर करोड़ रुपया, मतलब एक मिड कैप कंपनी कह सकते हैं। और इस मार्केट कैप के हिसाब से इस कंपनी का अगर शेयर प्राइस देखेंगे तो बहुत कम है। इस कंपनी का शेयर प्राइस है बाईस रुपया पैंतीस पैसा लास्ट ट्रेडिंग सेशन के दिन का यह शेयर प्राइस है। और देखेंगे तो ये शेयर प्राइस अपने आईपीओ जब इसका आया था पिछले ही साल जनवरी में इसका आईपीओ आया था, उससे भी कम पर अभी इस कंपनी का शेयर प्राइस चल रहा है। और यहाँ समझिए हाई लगाया है छब्बीस रुपये चार पैसा का, मतलब अधिकतम समझिए साल भर में छब्बीस रुपये का ही हाई लगाया है। और ये हाई लगाया था पिछले ही साल नवंबर में, और नवंबर में हाई लगाने के बाद शेयर प्राइस डाउन जाने लगा, तो देखेंगे अभी तक इसका शेयर प्राइस डाउन ट्रेंड में ही है। अब अगर पीई रेशियो देखें तो इस स्टॉक का पीई अभी चल रहा है चार रुपये अठहत्तर पैसा, मतलब ये कि पीई रेशियो बहुत कम है। अर्थात अगर आप इसमें एंट्री लेना चाहते हैं, अगर इस कंपनी के शेयर को बाई करना चाहते हैं तो आपके लिए एकदम परफेक्ट टाइम है। एक तो ये अपने आईपीओ और हाई से भी कम प्राइस पर मिल रहा है, दूसरा पीई रेशियो भी सिग्नल दे रहा है कि अगर आप आना चाहते हैं तो आज ये कोई दिक्कत नहीं है। हालांकि मुझे पता है आप यह जानना चाहते हैं कि इस स्टॉक का प्राइस बढ़ क्यों नहीं रहा है, उसके बारे में तफसील से बात करेंगे, फिलहाल ये समझते चलिए। इस कंपनी का बुक वैल्यू है तीस रुपया तेईस पैसा, बुक वैल्यू काफ़ी अधिक है और मैं बार बार कहता हूँ किसी भी स्टॉक का अगर बुक वैल्यू जितना अधिक रहे उतना अच्छा माना जाता है। हालांकि एज ए शेयर होल्डर्स हमें यह देखना चाहिए कि हमारा जो शेयर का प्राइस है बुक वैल्यू से अधिक रहे तब मजा आता है, लेकिन यहाँ अभी शेयर प्राइस बुक वैल्यू से कम है तो ठीक है, अगर आप नया एंट्री लेना चाहते हो सस्ता मिल जाता है तो अच्छी बात ही है। और रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करेंगे तेरह पॉइंट तीन परसेंट अच्छा है रिटर्न ऑन इक्विटी, हालांकि पंद्रह परसेंट से अधिक होना चाहिए, फिर भी यह पंद्रह परसेंट के करीब है, तो ठीक ही है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड, इसमें शेयर होल्डर्स और लोन दोनों का रुपया होता है, यह भी पाँच पॉइंट जीरो दो परसेंट है। हालांकि return on capital employed R O इससे अधिक होना चाहिए, लेकिन यहाँ कम है, तो खैर कोई ज़्यादा टेंशन की बात नहीं है। फेस वैल्यू है दस रुपये और डिविडेंड यील्ड है चार पॉइंट सात दो परसेंट, ठीक है। देखिए छोटी कंपनी है लेकिन उसके बावजूद डिविडेंड देती है क्योंकि सरकारी कंपनी है। सरकारी कंपनियां साल में दो बार डिविडेंड देती ही देती है। यह कंपनी भी पिछले साल दो बार डिविडेंड देती। लास्ट डिविडेंड इसने नवंबर में दिया था सतहत्तर पैसा, लेकिन उसके पहले जब इसने फरवरी या मार्च में डिविडेंड दिया था पिछले साल तो डेढ़ रुपये के आसपास डिविडेंड दिया था। अभी तो क्वार्टर फोर का रिजल्ट आया नहीं है, लेकिन दिसंबर तिमाही की बात करें तो इसको पंद्रह लाख पंद्रह सौ चौरानवे करोड़ का शुद्ध मुनाफा हुआ था। और अर्निंग पर शेयर, एक शेयर पर एक साल में कितना रुपया बढ़ता है वह भी देखेंगे तो एक रुपया बाईस पैसा है, जो कि परफेक्ट है। हालांकि कंपनी के ऊपर थोड़ा सा कर्जा भी है, एक लाख अंठानवे हज़ार इसके ऊपर कर्ज है, तो कर्जा कुछ ज़्यादा नहीं हो। अब आइए हम लोग उस मेन मुद्दे पर चलते हैं जिसके लिए आप यह वीडियो देख रहे हैं और जिस चीज़ का इंतजार कर रहे हैं कि आखिर इस स्टॉक का प्राइस बढ़ क्यों नहीं रहा है। समझिए, इसके पीछे कारण यह है कि इसका जो प्रमोटर्स होल्डिंग है छियासी पॉइंट तीन छः परसेंट के आसपास है। मतलब मान लीजिए कंपनी के पास एक करोड़ शेयर्स है और छियासी लाख शेयर्स प्रमोटर्स के पास ही है, तो शेयर्स बचा कहाँ कि जो बड़े बड़े इन्वेस्टर्स हैं वो लेंगे और इसमें इन्वेस्टमेंट करेंगे, तो एक ये दिक्कत है। हालांकि सेबी के गाइडलाइंस के मुताबिक प्रमोटर्स की हिस्सेदारी किसी भी स्टॉक में सेवेंटी फाइव परसेंट से अधिक नहीं होनी चाहिए। हालांकि ये कंपनी शेयर बाजार में भी लिस्ट ही हुई है और उनके पास तीन साल का समय है, तीन साल के अंदर ये लोग अपनी हिस्सेदारी घटा के सेवेंटी फाइव परसेंट तक ले आएंगे। उसके बाद जो शेयर्स बचेगा तब उम्मीद है कुछ बड़े बड़े इन्वेस्टर्स इसमें एंट्री लें और उसके बाद शेयर प्राइस ऊपर जाने की कोई गुंजाइश है। दूसरा कारण है सोर्स ऑफ इनकम। आपको पता है कि ये एक ऐसा कंपनी है जिसका सिर्फ एक ही सोर्स ऑफ इनकम है, भारतीय रेलवे। भारतीय रेलवे से इसका हंड्रेड परसेंट रेवेन्यू जनरेट होता है, मैंने यहाँ बताया। तो अगर मान लीजिए कल को रेलवे घाटे में चल जाती है, कोरोना में हमने देखा रेलवे बंद रहा, तो उस दौरान तो इस कंपनी को नुकसान हो जाएगा और जब नुकसान होगा तो जो बड़े बड़े इन्वेस्टर्स होंगे उनको भी नुकसान होगा। तीसरा कारण है गवर्नमेंट कभी भी इसका पॉलिसी चेंज कर, चूंकि गवर्नमेंट की कंपनी है तो मान लीजिए अगर आने वाले समय में गवर्नमेंट पॉलिसी चेंज कर देती है, जैसे हमने IRCTC के केस में देखा, गवर्नमेंट ने कहा कि नहीं फिफ्टी फिफ्टी चलेगा, मतलब मेहनत तुम करो और पैसा हम लोग बरोबर बरोबर बांट लेंगे, तो ये तो ठीक नहीं ना है। कंपनी अपने पैसे से ब्याज पर बाजार से पैसा लेकर रेलवे के लिए असेट्स खरीदती है और रेलवे को यह असेट्स देती है लीज पर, और कल को रेलवे रुपया नहीं लौटाए तब तो इसको नुकसान होना स्वाभाविक है। तो इस दृष्टि से भी इस कंपनी का शेयर प्राइस ऊपर नहीं जा रहा है और रिटेलर्स के बदौलत, रिटेलर्स इसमें है ही कितने नौ पॉइंट तीन तीन परसेंट, तो सिर्फ पब्लिक के भरोसे तो इस स्टॉक का प्राइस ऊपर नहीं जा सकता। तो मेन कारण यही है। अभी अच्छी खबर यह है कि जो विदेशी निवेशक होते हैं, फॉरेन इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर्स, उनकी हिस्सेदारी क्वार्टर फोर का जो शेयर होल्डिंग पैटर्न जारी हुआ उसमें बढ़ते हुए दिख रहा है। और अगर DII की बात करें, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर्स, तो उनकी हिस्सेदारी देखेंगे थोड़ी सी कम हो गई है, तीन पॉइंट एक आठ परसेंट हो गया है, तीन पॉइंट दो जीरो परसेंट से घटकर। तो जाहिर सी बात है कोई अपनी हिस्सेदारी बेचेगा तभी तो दूसरा इसमें अपना हिस्सेदारी बढ़ाएगा। तो इन लोगों ने अपनी हिस्सेदारी कम की है तो इन लोगों ने अपनी हिस्सेदारी बढ़ाई है। और पब्लिक के पास जैसा मैंने बताया कि नौ पॉइंट तीन तीन परसेंट की हिस्सेदारी। तो अगर ओवरऑल बात करें करना क्या है, तो करना यही है कि अगर आप इसमें फ्रेश एंट्री लेना चाहते हैं तो आप इसमें लॉन्ग टर्म के नज़रिए से सोच के आइए, तब आप मुनाफा होगा। आप ये चाहेंगे कि आ जाएँ कल शेयर का प्राइस बढ़ जाएगा, तो सरकारी कंपनी है, सरकारी कंपनी में शेयर प्राइस इतना जल्दी जल्दी नहीं बढ़ता, आपको समय देना होगा। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, मैंने जो बताया आपको समझ में आया होगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।